नमस्कार आप देख रहे हैं तेज खबर 24 और वक्त है खबरू का मद्प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान आजरी वाएंगे शहर सिल्लगभग 80 किलोमेटर दूर त्योथर कस्बे में स्थित कोल राजाओं के गढ़ कोल गढ़ी पहुँचकर दो पहर दो बजे आयोजित कारिक्रम में शामिल होंगे यहाँ पर वहलगभग 200 साल पहले कोल राजाओं के द्वारा स्थापित की गई कोल गढ़ी के जिर्डो धार के लिए इसकी आधार शिला रखती हुए भूमी पूजन करेंगे इसके साथ ही मुख्यमंतरी त्योथर सिचाई पर योजना के शिला नयास और स्वामित योजना के तहतित गराहियों को भू अधिकार पत्र का बित्रण भी करेंगे कोल गढ़ी रिवा जिले के त्योथर कस्बे में एक उचे टिले पर टमस नदी के किनारे स्थित है पुरा विदो के द्वारा कोल गढ़ी किला को लगभग 200 साल पूराना बताया जा रहा है वरतवान समय में कोल गढ़ी का छोटा किला भवन जीर्न शिर्न हालत में है मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान ने इसके जिन्नोधार की घोशना की थी इसके लिए 324 दिसमलो 70 लाख रुपे मनजूर किये गए है सियम शिवराज आज कोल गढ़ी के जिन्नोधार कार का भूमे पोजन का रिसकी आधार शिला रखेंगे इसके साथ ही सियम शिवराज त्योथर सिचाई परियोजना का शेला नयास और हितगराहियों को स्वामित योजना के तहत भू अधिकार पत्र भित्रण करेंगे कोल गढ़ी आदिवासी कोल राजाओं के ब्यभाशाली शासन का प्रतीक है बुक्यमंत्री ने कोल गढ़ी के जिन्नोधार के साथ यहाँ पर कोल संस्कृती के स्नरक्षण के लिए कोल संग्रहालय के निर्माड के भी निर्देश दिये हैं इस संग्रहालय में कोल समुदाय के संस्कृत से जूरी बस्तुएं भी प्रतलसित के जाएंगे कोल गढ़ी का जिर्नोधार और संग्रहालय के निर्माण होने के बाद यह शेत्र कोल समाज के लिए तीर्थ हिस्तल के रूप में जाना जाएगा इसके संग्रह हो जाने से लोग आदिवास्यों का इतिहास भी बैतर तरीके से जान सकेंगे साथ यह इलाका भी परिटन के दिर्ष्ट से देखा जाएगा हम आपको बता दे कि विंद शेत्र में लंबे समय से गुजरात चालूक के शाखा के बगेल राजाओं का शासन रहा है इनका राज बहुत बिस्तृत था इस राज के सिमाबर्ती शेत्रों में कई छोटे राजाओं ने शासन किया इनके रिवा में राजाओं से मित्रबत सम्बंध रहे हैं इसी तरह का राज तियोथर में था जिसे कोल गढ़ी के नाम से जाना जाता है बगेली बोली में गढ़ी छोटे किले को कहा जाता है यहाँ पर कोल गढ़ी होने से यह सपस्ट होता है कि यह कोल राजाओं का किला है बताया जाता है कि तियोथर शेत्र प्राचीन काल से ही राजवंशी राजनीति का महत्यपून केंद्र रहा है माबारत काल के भूरिस्ट्रवा की विजयांट की कथा से लेकर आदिवासी राजयवं बिनवंशी राजाओं की कहानी त्योथर की कोल गढ़ी से जुड़ी हुई है बहुत कम लोग ही जानते हैं कि इस कोल गढ़ी से कभी भूर्तिया राजाओं ने भी अपना शासन चलाया था यहां भूर्तिया राजाओं ने शासन किया और उनका प्रशासन त्योथर स्थित कोल गढ़ी से ही चलता था मुख्यमंत्रे शिवराज सिंग चोहान के आगमन को लेकर प्रशासन और पुलिस द्वारा लगभख सभी तयारिया पूर्ण कर ली गई है आज सुबह से ही यहाँ प्रशासन और पुलिस के आलाधिकारी पहुँच चुके हैं प्रशासन और प्रशासन और हमाया चाई है